नमस्ते, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। आज जब Babar Azam प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो मीडिया, पाकिस्तान की मीडिया बहुत सारे सवाल कर रहे थे, जिनके मन में जो भी आ रहा था वो सवाल कर रहे थे। उसी में से I think एक लड़की थी, वो सहाफ़ी है पाकिस्तान की, तो उस सहाफ़ी ने ये बोला कि पूछा एक्चुअली में कि जब आप कप्तान थे तो कप्तानी में मैं आपको कभी खुश नहीं देख पाई, बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव जो है वो तस्वीरें निकल कर सामने आती थी, लेकिन जब आपने कप्तानी छोड़ी और दो टूर आपने खेले, ऑस्ट्रेलिया टूर, न्यूजीलैंड की टूर आपने खेले, तो आप इनसाइड the stadium भी काफ़ी ज़्यादा खुश नज़र आ रहे थे, हंसते खेलते नज़र आ रहे थे। तो क्या जब आप दोबारा कप्तान बने हैं तो क्या मैं आपको फिर उसी तरीके से देख पाऊंगी जिस तरीके से अभी आप पीएसएल में खेल रहे थे, उस दो सीरीज में खेले थे, मतलब बाबर काफी ज्यादा हंस रहा था, मुस्कुरा रहे थे आप, और ऐसा लग रहा था कि आप काफी ज्यादा पॉजिटिव है और वो जो बोझ था आपके कंधों पे, आप उन चीजों से आप हट गए हो, क्या मैं आपको ऐसा देख पाऊंगी? तो इस पर Babar Azam का कहना था, देखिए हर किसी का रोल अलग अलग होता है, जब मैं कप्तान था तो उस उस पर मुझे भी प्रेशर होता है, जब मैं बैट्समैन की तरह खेल रहा होता हूँ एज ए बैट्समैन के तौर पे तो वहां पर भी मुझे अलग तौर पे प्रेशर होता है। और रही बात ये हंसना खेलना और ये तो आ, क्रिकेट मैच के दौरान जो है कई तरह के एक्सप्रेशंस निकलते रहते हैं लोगों के, और आ, क्योंकि आप गेम से जुड़े हुए होते हो उस वक्त और आपके इमोशंस, चाहे वो हंसी वाला, डिप्रेसिव हो, सैड हो, कोई भी चीज हो, वो रॉ इमोशंस जो है वो निकलते रहते हैं। तो इसमें कोई इतना ज्यादा सोचने वाली बात है नहीं, लेकिन हाँ मैं ये बात मानता हूं कि कुछ लोग जो है मुझे खुश नहीं देखना चाहते हैं। ये Babar Azam का कहना है कि कुछ लोग ऐसा है जो मुझे खुश नहीं देखना चाहते हैं और उनकी यही मंशा रहती है कि Babar Azam कितना ज्यादा दुखी हो ताकि उन्हें सही टीआरपी मिले। ये Babar Azam का आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना था। इसका मतलब है कि बाबर भी सोशल मीडिया लगातार वो देखते रहते हैं, पाकिस्तान की मीडिया को भी लगातार वो देखते रहते हैं, तभी जाकर उन्हें ये बात पता चली है। या फिर जो उनके शुभचिंतक है, जो वेल विशर है, वो भी बताते होंगे कि भाई बाबर आपके बारे में जो है लोग तरह तरह की ऐसी ऐसी बातें बना रहे हैं, तो शायद इसी वजह से। वैसे मैं आपको बता दूं कि हर खिलाड़ी का अपना सोशल मीडिया अकाउंट है, हालांकि उनका मैनेजर संभालता है, बट आफ्टर ऑल वो भी है इंसान और उनको भी पता चलता रहता है कि कैसे क्या कुछ चल रहा है, नहीं चल रहा है। हाँ ये बात जरूर है कि Babar Azam अगर इस सीरीज में खेलते हैं, खेलेंगे ही, कल से कप्तानी भी करेंगे, तो फैंस उनके यही चाहते हैं कि बाबर का कभी उस तरीके का सैड वाला तस्वीर ना आए, वो हमेशा हंसते खेलते रहे, रन बने या ना बने मुस्कुराते रहे। तो इससे क्या होता है कि जो फैंस होते हैं उनके दिलों पर भी एक तसल्ली होती है कि चलो हमारा हीरो जो है हार गया कोई बात नहीं, लेकिन खुशी तो है उसको, खुश तो है वो बंदा, एटलीस्ट हैप्पी तो रह रहा है। और Babar Azam के लिए इस समय पॉजिटिव रहना, खुश रहना, यही सबसे बड़ी बात होगी, क्योंकि कप्तान बनना आसान नहीं होता और वो भी पाकिस्तान की कप्तानी करना बहुत ज़्यादा आसान चीज़ नहीं है, आपको कांटों पे चलने जैसा होता है। तो होप सो कि Babar Azam ने जो असाइनमेंट अब नया लिया है उसमें वो खरे उतरे, लोगों की उम्मीदों पर खरे उतरे और आगे देखें क्या कुछ होता है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।